Hello Friends, मेरा नमे स्सामाल, और आपको मारे YouTube चेनल saamal internet. आज आया है एक ने टीघ्यों लेकरा किöttी लिएक ज़ो कि Spartan Company का बारबेंडिंग मेश् initiatives का बारे में है। Spartan Company का बार बेंदिंग मेश्टमें में का जो जो idlerctr farkle parts लगता उसका function क्या है? आज इस वीडियो में हम जानेंगे देखिए ये पहला तो ये MC भी है जो की miniature circuit breaker होता है short circuit protection के लिए हम इसको use करते है और power को on off करने के लिए भी use करते है ये Spartan company में जो जो सब electrical device और parts use होता है control system और power system के लिए उसका parts का एक एक नाम और उसका function क्या है हम इस वीडियो में जाने चलिए पहले हम start करते है जो ट्रांसफर्मर लगा है देखिए दोस्तों ये है ट्रांसफर्मर जो की step down transformer होता है step down transformer क्या करता है चार सो पंदरा वोल्ट लेता है उसको step down करके एक 60 वोल्ट निकलता है और एक 24 वोल्ट एसी निकलता है जो ट्रांसफर्मर है step down करने के लिए हम input voltage चार सो पंदरा डाले है जो इसमें भी mention किया हो है चार सो पंदरा है जो दो लिड डाले है और 380 भी है 440 तक भी है आपको जरुरत है उतना डाल सकते है इस साइड में जो है आउटपूट के लिए निकलता है आउटपूट रेल के लिए एक 60 वोल्ट एसी निकलता है और एक 24 वोल्ट डीसी निकलता है देखिए आपको बता है कि जो सिंगल पूल का MCV उपर में लगा हुआ है MCV से यहाँ input के यूज होता है जो की थाड कंटाक्टर को जाता है मैं पिछले वीडियो में बना चुका हूँ अगर आप देखना चाते है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा उधर जाके आप डायट देख सकते हैं अगर दोस्तों आप मेरा चैनल पे निया है प्लीज मेरा चैनल इंपुट लेता है तो यह हामारे पी एलशी को जाता है पाई-पी एलशी आं करने के λिए और कांट्रोल सिस्टम को करने के लिए हम टवी तोवनट डिस्ी वोल्ट दिखाएगा और उपर में दखिए 0 वोल्ट AC है और नीचे जो 24 वोल्ट AC है उसको मेजरमेंट करेगा तो आपको 24 वोल्ट AC दिखाएगा तो इसका काम यह होगा कि यह हमारा AC to DC convert करता है purify करके हमारा PLC है यह PLC को देता है यह PLC है यह programmable logic control है system जैसा काम करता है जैसा कि पहले से programming करके इसका अंदर में दिया जाता है जैसा कि उसको command मिलेगा जो command मिलता है उसका हिसाब से काम करता है इसको 24 वोल्ट DC मिलेगा तो यह जो PLC का controller है वो on हो जाएगा और हम जैसा फूर्ची प्रेस किए कुछ भी प्रेस किए जो command दिये उसका हिसाब से वो काम करेंगा यह MC भी है फेज को सिक्वेंशी करके यह on करता है जो नीचे पांड है 15 नवर 18 नवर पांड है वो मैं पिछले वीडियो में बता चुका हूँ अगर देखना चाहते है तो आपको दिस्क्रेशन में लिंक मिल जाएगा उपर में तीन फेच देगा जैसा कि फेच सिकुंसी में आएगा यह हमारा on होगा तब जाकर हमारा control system काम करेगा जो सिस्टम दिया है उपर में दिया है नव घुमाने के लिए और नीचे में दिया है उसको जो परसेंट है वोल्टेज के लिए उपर में लगा हो है यह एक्स्ट्रा लगा हो है यह अनसी के लिए हम जो आड़ेन ब्लाग यूज किये है उसके लिए यह एनसी के लिए उसके है हम control system के लिए तो यह हो गया इसका अंदर का पार्स का बारे में और यह हमारा connector है जो कि हम लीड कनेक्ट करके power supply उसक जैसा कि हम इसको जिस तरफ से घूमा करांगर देखिया इधर है तो अंगल में रहेगा और जो ऊपर मेंred pane p2 में यह P3 है आंगेल में रहेगा पूरा आंगेल मूड़ेगा शरिया और P2 में 90 डिग्री और जो P1 है वो 180 डिग्री तक शरिया मोड़ सकता है तो आपको इसको रखना है कहां पे P3 में रखना है नहीं तो आपका जो लिमिर्ट स्वीच है वो फंक्शन नहीं करेगा जैके इसमे हीट करता है तो हीट देना के बाद में यह हमारा जो कांट्रल सिस्टम को आफ कर देता है कि हमारे जो लिमिटेशन में पहुंच गया है हमारे मेसिंग को यह बंद कर देता है दोस्तों यह था छोटा सा जानकारी थैंक्यू फर वाचिंग